आप मन में राम नाम का जप करें, बालाजी से प्रार्थना करें कि बालाजी आपकी अर्जी सुने, भले ही पर्चा ना बने। दरबार का ये नियम है, आज तक कोई भी खाली हाथ नहीं गया, तुम भी यहां से खाली हाथ नहीं जाओगे। सबकी झोली को बालाजी ने भरा है, तुम्हारी भी झोली बागेश्वर बालाजी भरेंगे। जो भी लहसुन प्याज मांस मंदरा बंद करके महीने में एक बार, दो महीने में एक बार, तीन महीने में भी एक बार बागेश्वर धाम की पेशी करेगा, शनिवार या मंगलवार इक्कीस पेशी के अंतर्गत कली काल में ऐसा प्रत्यक्ष प्रमाण हमने अपनी आंखों से देखा, लाखों लोगों की जय जयकार हुई। जाओ तुम्हारी भी जय जय हो जाएगी। लेकिन नियम का पालन तो करना ही पड़ेगा। दूसरी बात, अंधविश्वास में बिल्कुल ना पड़े, देख कर भरोसा करें। आपने क्या पूछा है, हमारे पर्चे पर क्या लिख कर आया। और कलयुग में हनुमान जी के होने का यही प्रत्यक्ष प्रमाण है। आपके बोलने से पहले ही पर्चे पर लिख कर रख दिया जाएगा कि आपकी समस्या क्या है और उसका समाधान क्या है। यह परंपरा कोई नई नहीं है, कोई अंधविश्वास फैलाने वाली बात नहीं है। पागलों, हमें हमारे गुरुजी से, हमारे गुरुजी को सन्यासी बाबा से प्राप्त हुई है। हमारी तीन पीढ़ियों से परंपरा चल रही है और इन तीन पीढ़ियों के दिव्य दरबार की परंपरा में आज तक जो कह दिया, जो लिख दिया, वो कटा नहीं। ऐसा बागेश्वर हनुमान जी के चरणों का प्रताप है। स्वयंभू हनुमान जी बैठे हैं बागेश्वर धाम पर, स्वप्रगट बालाजी हैं। और हमारा तो मानना है कलयुग में सनातन धर्म का झंडा बुलंद करने के लिए, और जो सनातन को पाखंडी अधार्मिक बताते थे, सनातन धर्म के ऊपर उंगली उठाते थे, ऐसे धर्म विरोधियों के मुंह पर तमाचा मारने के लिए ही बालाजी का दरबार लगता है। बोलो जय सिया राम।
बागेश्वर धाम की, सन्यासी बाबा की, हर हर। लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता है। अब भाई समय तो लगता ही है, अब क्या बताएं, हमारा भी तो बुढ़ापा आ गया, अब हम थक जाते हैं ना, दिन ना रात सेवा करते हैं, दिन ना रात दरबार और कथा करते हैं, लेकिन हम वचन देते हैं जब तक हमारे तन में प्राण रहेंगे तब तक हम मानव होकर मानव के काम आते रहेंगे। और बालाजी की बड़ी कृपा है, सन्यासी बाबा की दिव्य शक्तियां हैं, दादा गुरुजी का प्रभाव है। आप लोग मन में राम नाम जप करें, जिन्हें बुलाएं वो यहाँ आवे, अपने प्रश्नों का आप समाधान लें। बाकी जितने भी लोग बैठे, ये तय है आज सबकी अर्जी लगेगी, सामूहिक अर्जी सबकी लगेगी, कोई खाली हाथ नहीं जाएगा। बोलो जय सिया राम, बोलो दादा गुरुजी की, प्रेतराज सरकार की, समाधि वाले बाबा की। दोनों हाथ उठा के बोलो बागेश्वर धाम की, नमः पार्वती पते हर हर। एक बात और, एक बात यह है, तुम पूछना वही जो तुम सुन पाओ। हाँ, क्योंकि हमारे पास है वाईफाई, हम दिखा रहे, ये है, ये बड़ा हाई फाई है। तुम वही पूछना जो तुम सुन पाओ। ये बिल्कुल कान खोल के सुन लो, ये धमकी नहीं है, डिस्क्लेमर है। हाँ, कि तुम फिर बाद में कहो गुरुजी हमारा वीडियो डिलीट करवा दो, ठटरी के बरे न कटा। तो तुम वही पूछना जो तुम सुन पाओ, क्योंकि दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं जिसका कोई कांड ना हो। दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं जिसका कोई कांड ना हो, और ऐसा कोई कांड नहीं जो सुंदर कांड वाले हनुमान जी को पता ना हो। बोलो सीताराम, जोर से बोलो। अच्छा एक बात और, आप ये बताओ, तुम लोग एक समस्या का समाधान चाहते हो हमसे या प्रत्येक का? जोर से बोलो, प्रत्येक का। प्रत्येक का कौन कौन चाहता, जरा हाथ उठाओ। पक्का कि कच्चा? जोश में कि होश में? हमारी बात मानोगे? पक्का? पक्का? हमारी तीन बातें मानोगे? चलो पहली सुनो, आज से हमारे चक्कर में ना पड़ना।
क्योंकि हम तो मूर्ख नालायक हैं, हम पढ़े लिखे थोड़ी हैं, अनपढ़ गवार हैं, गुरुजी के दास हैं, पर जैसे भी हैं हम बालाजी के हैं। पर तुम हमारे पीछे चक्कर में मत पड़ना। जिनके बल पर हम धर्म विरोधियों को ललकारते हैं, जिनके बल पर हम तुम्हें रास्ता दे देते हैं, जिनके बल पर तुम्हारी समस्या मिट जाती है, ऐसे बागेश्वर बालाजी के चक्कर में पड़ना। दूसरी शर्त, लहसुन प्याज मांस मंदरा बंद करके पेशी करना प्रारंभ कर देना। और पेशी का मतलब धाम पर जाने का नियम, लगातार नहीं जा सकते, महीने में एक बार जाओ, दो महीने में जाओ, तीन महीने में जाओ, लेकिन नियम का पालन तो करना। और अगर आप नियम का पालन करोगे तो जाओ, तुम्हारी जय जय हो जाएगी। तीसरा नियम, बालाजी के सामने जाना, जाकर कह देना, जाओ हे बालाजी, अब नहीं हमें भटकना, अब हमारी हंसी मत करवाना, बालाजी आज से तुम हमारे हो गए और हम तुम्हारे हो गए। जाओ, लौट कर तुम्हें कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ेगा। और जब जब संकट आएगा, संकट मोचन बनकर बागेश्वर बालाजी की सेना तुम्हारे साथ खड़ी नजर आएगी। बोलो जय सिया राम, जोर से बोलो जय सिया राम। अब हम दरबार शुरू करते हैं। सन्यासी बाबा को प्रणाम करते हैं, उनको उनकी सेना को बुलाते हैं। जो आपका विषय हो उसका समाधान लीजिए। बालाजी के चरणों को पकड़िए। जितने भी लोग पंडाल में बैठे हैं, जाओ, तुम्हें आज से किसी भी दरबार में भटकने की आवश्यकता नहीं है। जाओ, तुम्हारी अलाय बलाय भग जाएगी, तुम्हारी अर्जी स्वीकार हो जाएगी। और जाओ, जब जब तुम पर विपत्ति या संकट आएगा, बागेश्वर बालाजी की सेना तुम्हारे साथ खड़ी नजर आएगी। लेकिन तुम नियम भर का पालन करना। ओम बागेश्वराय नमः, इस मंत्र का जाप करना। मेरे पागलों, कलिकाल में बागेश्वर बालाजी प्रत्यक्ष हैं, उनकी महिमा प्रत्यक्ष है। हम उनके चरणों को प्रणाम करते हैं। जय सिया राम।